हेलो बच्चों, तो आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल Mission2 पे आप लोगों का स्वागत है। तो बच्चों आज हम क्लास नाइन्थ का हिंदी का model paper, weekly test model paper set 3 को करने जा रहे हैं, जो आपके स्कूल में साप्ताहिक परीक्षा Weekly Test लिया जा रहा है रेल प्रोजेक्ट के द्वारा, उसी का आज हम हिंदी का मॉडल पेपर सेट 3 को देखने जा रहे हैं, जो आपके स्कूल में 14 September 2023 को होने वाला हिंदी के टेस्ट के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखना और अपने सभी साथियों को शेयर ज़रूर कर देना। मेरे प्यारे बच्चों, इससे पहले हमने हिंदी का set 1 और set 2 चैनल पे करा दिए हैं, ठीक है, आप उसे अनिवार्य रूप से, ठीक है, ज़रूर आप उसे ज़रूर देख लेना, ठीक है। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूँ, वहाँ से जाकर आप लोग set 1 जितने भी सेट हैं सभी सेट को ज़रूर देखना। चलिए अब हम लोग इस सेट का जो भी क्वेश्चन दिए गए हैं सभी क्वेश्चन को हम लोग एक एक करके देखते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये मॉडल पेपर। देखिए इसका जो सबसे पहला क्वेश्चन है क्या है, लनकोर पर जाने के लिए करीब कितने हज़ार फीट की चढ़ाई करनी पड़ती है, ठीक है, तो कितना, तो 17 से 18 फीट, ठीक है, कितना, तो 17 से 18 फीट, ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। दूसरा नंबर जो क्वेश्चन है, राहुल सांकृत्यायन ने किसका शास्त्र रचा है, ठीक है, तो राहुल सांकृत्यायन जो है ये घुमक्कड़ी का शास्त्र रचा था, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे देखिए तीसरा नंबर जो क्वेश्चन है, राहुल सांकृत्यायन ने तिब्बत की यात्रा किस वेश में की थी, ठीक है, तो राहुल सांकृत्यायन जो थे, ठीक है, तिब्बत की यात्रा कर रहे थे, तो वो किस वेश में कर रहे थे, ठीक है, तो वो भिखमंगे के वेश में कर रहे थे, ठीक है, ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल राइट हो जाएगा। भिखमंगे के वेश में क्यों कर रहे थे, क्योंकि एक उसके रास्ते में खतरनाक जगह था, ठीक है, डाकुओं का जगह जिसको हम लोग डांडे कहते हैं, ठीक है, उस जगह से बचने के लिए वो भिखमंगे के वेश में वो यात्रा किए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, चौथा नंबर सवाल, शेखर विहार की खेती के भिक्षु का क्या नाम था, ठीक है, तो शेखर विहार के जो खेती का जो भिक्षु था उसका नाम नमसे था, ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कुची कुची का क्या अर्थ है, ठीक है, तो कुची कुची का अर्थ होता है दया दया, ठीक है, दया दया, ठीक है, ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे देखो यहाँ पे तिब्बती लोग टोटीदार बर्तन को क्या कहते हैं, तो इसे खोटी कहा जाता था, ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। सेवन नंबर क्वेश्चन देखो यहाँ पे, तिब्बत की औरतें चाय किस में कूटती थी, ठीक है, तो चाय जो है ये किस में कूटती थी तिब्बत की औरतें, तो ये चौड़ी में कूटती थी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। देखो यहाँ सब चौड़ी लिखा हुआ है, लेकिन आपको कौन सा ऑप्शन सही करना है वो ध्यान देंगे, ठीक है, चौड़ी लिखा हुआ रहेगा, यहाँ पे आपका बिंदु रहेगा, ठीक है, तो यहाँ पे तो नहीं है लिखा हुआ, तो आप इस चीज़ को याद रखेंगे, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे लेखक के मार्ग में, लेखक के मार्ग में अपने साथियों से किस कारण बढ़ गया, ठीक है, मतलब कि अपने साथियों से बिछड़ कैसे गया लेखक, है ना। तो ये इसलिए क्योंकि लेखक का घोड़ा जो है ना धीमा चलने लगा और रास्ता भटक गया था, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। तो किस कारण से बिछड़ गए, यहाँ पे बिछड़ होगा ना, बिछड़ गया तो वो क्योंकि लेखक का जो घोड़ा था ना वो धीमा चलने लगा था और रास्ता भी भटक गया था। आगे देखते हैं हम लोग नाइन नंबर क्वेश्चन, रसखान किसी ना किसी रूप में अपना संबंध किस स्थापित, किसे स्थापित करना चाहते हैं, ठीक है। तो ये ब्रज भूमि से स्थापित करना चाहते हैं, ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में। क्या लिखा हुआ है, धरन धरी अधरा ना धरोगी पंक्ति में कौन सा अलंकार है, ठीक है। तो इसमें बच्चों आप लोग का यमक अलंकार है, ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे देखते हैं इलेवन नंबर क्वेश्चन, कवि पत्थर बनकर किस पर्वत का अंग बनना चाहते हैं, ठीक है। तो कवि जो है पत्थर बनके किसका अंग बनना चाहते हैं, तो वो गोवर्धन का अंग बनना चाहते हैं, ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे देखिए पाहन का क्या अर्थ है, तो यहाँ पे जो कविता है इसमें पाहन का अर्थ पत्थर को बताया गया, ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे देखिए कवि तीनों लोकों का राज किनके लिए छोड़ना चाहता है, ठीक है। तो तीनों लोकों का राज जो है किनके लिए छोड़ना चाहता है, तो वो कृष्ण की लाठी और कंबल के लिए, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे देखिए चौदह नंबर जो क्वेश्चन है, कवि ने किसके प्रति अपना प्रेम भाव व्यक्त किया है, ठीक है। तो ये कृष्ण से संबंधित जितने भी वस्तुएं थे उसके प्रति ये अपना प्रेम भाव को जो है वो व्यक्त किया है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे देखिए कृष्ण से संबंधित वस्तुओं के प्रति बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे देखिए कोयल किस समय चीखी, तो ये आधी के रात के समय चीखी थी, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे देखिए कवि ने हथकड़ियों को क्या कहकर संबोधित किया, तो कवि हथकड़ियों को ब्रिटिश का राज, ब्रिटिश राज का गहना कहकर संबोधित किया, ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब देखिए हम लोग का सेट कंप्लीट हो गया, अब हम लोग कुछ करेंगे एक्स्ट्रा प्रैक्टिस क्वेश्चन जो कि आपके टेस्ट के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्योंकि हर सेट में हम ना एक्स्ट्रा क्वेश्चन करवाते हैं, ठीक है, तो इसमें भी हम लोग एक्स्ट्रा क्वेश्चन करेंगे ताकि आपका टेस्ट का प्रैक्टिस अच्छा हो सके। देखिए इसका जो क्वेश्चन है, प्राणों का आसव किस में भर दूं, यह कविता किस पंक्ति की है, ठीक है। तो अगर देखें बच्चों तो ये जो है कैदी और कोकिला में ही ये सेंटेंस लिखा हुआ था, प्राणों का आसव किस में भर दूं, तो ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन है, इस जल प्रलय में, इस जल प्रलय में पाठ के लेखक कौन है, ठीक है। तो इस जल प्रलय जो आपके कृतिका का चैप्टर है इसमें फणीश्वर नाथ रेणु जो है ये पाठ के लेखक है, ऑप्शन नंबर थ्री इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे देखिए दूसरा नंबर जो क्वेश्चन है, इस जल प्रलय में किस प्रकार का पाठ है, तो ये रिपोत राज है, ठीक है, ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट हो जाएगा। आगे देखिए सभी आप एक बार रिवीजन कर लेंगे। पटना में भीषण बाढ़ कब आई थी, तो ये उन्नीस सौ सड़सठ में 1967 में आया था, ठीक है, ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट हो जाएगा।
आगे देखिए, मृत्यु का तरल दूत किसे कहा जाता है? तो मृत्यु का तरल दूत जो है ये बाढ़ को बोला जाता है। ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट हो जाएगा। आगे देखिए फाइव नंबर क्वेश्चन, इस जल प्रलय में पाठ में किस शहर में बाढ़ का वर्णन किया गया है? तो ये पटना में बाढ़ आया था, ठीक है, ऑप्शन नंबर वन इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे देखिए सिक्स नंबर क्वेश्चन, इस जल प्रलय में नामक निबंध में किसका वर्णन हुआ है? तो पूरा इस चैप्टर में बाढ़ का जो है वर्णन किया गया है, ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट हो जाएगा। आगे देखो सेवन नंबर क्वेश्चन है, लेखक फणीश्वर नाथ रेणु किस राज्य के निवासी थे? ठीक है, तो ये बिहार के निवासी थे, ठीक है, जो इसके लेखक है, ठीक है, फणीश्वर रा फणीश्वर नाथ रेणु, ठीक है, ये कहाँ के निवासी है, कहाँ के रहने वाले, तो बिहार का, ठीक है। आगे देखिए, इस जल प्रलय में पाठ में खरीद बिक्री बंद हो चुकने पर भी अचानक किसकी बिक्री बढ़ गई? ठीक है, तो जब बाढ़ आया बच्चों, ठीक है, तो खरीद और बिक्री तो बंद हो गया, सेल और विक्रय तो बंद हो गया, है ना। अब क्या है कि उस समय अचानक बिक्री बढ़ गई, किसका बढ़ा था? तो पान वाला का, है ना, ऑप्शन नंबर टू इसका राइट हो जाएगा। नाइन नंबर क्वेश्चन देखो, इस जल प्रलय में पाठ में लेखक का जन्म गांव के किस प्रकार इलाके में हुआ था? ठीक है, तो लेखक का जन्म तो बिहार में हुआ था, ठीक है, ये बिहार के निवासी था, लेकिन कौन सा गांव में हुआ था? तो ये एकदम परती क्षेत्र था, ठीक है, ऑप्शन नंबर टू इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे देखिए, पकाही घाव किस इलाके इलाके में हो जाता है, मतलब कि पकाही घाव किस क्षेत्र में हो जाता है? तो ये होता है बाढ़ पीड़ित क्षेत्र में, ठीक है, ऑप्शन नंबर टू इसका राइट हो जाएगा। तो ये था बच्चों आप लोग का set 3 का सारा क्वेश्चन, ठीक है, जिसमें से set 3 का जो क्वेश्चन दिया था, ठीक है, वो हम लोग कंप्लीट किया और कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी प्रैक्टिस किए, ठीक है। मुझे आशा है कि ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आए, तो पसंद आए तो हमारे इस वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे। और बच्चों आप set 1, set 2 जितने भी सेट बनाए गए हैं सभी सेट को ज़रूर देख लेना और उसके बाद ही अपने टेस्ट देना, ठीक है। सभी सेट अनिवार्य रूप से आपको देखना है, ठीक है। और शेयर देखो बच्चों, आप लोग शेयर ना कम करते नहीं हो तो थोड़ा शेयर कर दो, ठीक है। अरे थोड़ा सा तो टाइम लगेगा शेयर के लिए, तो कर दो ना भाई, ठीक है, थोड़ा सा कर दो, ठीक है। इससे क्या है कि मैं मैं भी मोटिवेट होते रहूँगा कि हाँ हमारी वीडियो को वॉच कर रहे हैं बच्चे लोग, पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके का आपका वीडियो और भी लेकर के आऊँगा, ठीक है। और अगर आप अपने 2024 की तैयारी करना चाहते हो बच्चों तो चैनल पे एकदम बने रहना है, ठीक है। अर्धवार्षिक परीक्षा, प्री बोर्ड, फाइनल बोर्ड, जो भी एग्जाम होगा आपको यहीं से तैयारी करवाया जाएगा, ठीक है। तो चैनल पे बने रहना और अगर आप चैनल पे नए ना तो सब्सक्राइब कर लो, सब्सक्राइब करके और बगल में घंटी द बटन होगा उसको भी दबा लेना, ठीक है। चलिए फिर बाकी कोई भी दिक्कत है तो हमारे तीन चीज़ है ना, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और Watsapp group, तीनों का लिंक जो है ना डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है। तीनों में बारी बारी से एक एक करके आप ऐड हो जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद बेझिझक कोई भी सवाल आप हम वहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको वहाँ पे अगर ऐड होते हैं तो वहाँ बहुत सारे नॉलेजेबल चीज़ मिलते हैं, पीडीएफ मिलते हैं, बहुत सारे चीज़, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.